नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. कुम्भ राशि वालों, शनिदेव हो रहे हैं वक्री 23 मई 2021 को। अभी तक वो मकर राशि में ही हैं और यहीं पर वक्री होंगे। वैसे कर्म फलदाता जब वक्री होंगे तब आप कुंभ वालों के जीवन पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा, क्योंकि कुंभ वालों पर चल रही है साढ़े साती और चढ़ती हुई साढ़े साती में शनिदेव का वक्री होना अद्भुत परिणाम लेकर आएगा। तो 23 मई 2021 रविवार का दिन है, बैसाख मास की शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि है और इसी दिन शनिदेव हो रहे हैं वक्री। अब जब ये वक्री होंगे और 11 अक्टूबर 2021 सोमवार की सुबह सात बजकर चौवालीस मिनट पर एक बार फिर से मकर राशि में ही मार्गी हो जाएंगे। लगभग 142 दिनों तक ये उल्टी चाल चलेंगे। जो ज्योतिष शास्त्र कहता है कि शनिदेव का वक्री होना अच्छा नहीं फल देता। अब ऐसे में जब वो 142 दिन तक वक्री रहेंगे तब कुंभ वालों जो आपके ऊपर साढ़े साती चल रही है तो और मकर में हो रहे हैं वक्री, अब आपके जीवन पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा? क्योंकि शनि जब वक्री अवस्था में आते हैं तो दुर्भिक्ष फैलता है, प्रजाजन को रोग और पीड़ाएं होती हैं और इसीलिए शनि स्वयं की राशि मकर में चल रहे हैं तो अपनी ही राशि में वक्री होंगे और साढ़े साती चलने पर आपके जीवन पर क्या सच में विपरीत प्रभाव पड़ेगा? अगर पड़ेगा तो इनको शांत करने के लिए क्या करें? तमाम बातें जारी हैं, वीडियो के अंत तक बने रहिए और ये प्रिडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। तो कुंभ वालों, आपके बारहवें भाव में चल रहे हैं अभी शनिदेव। अब बारहवां भाव होता है खर्चों का भाव। जब वो उल्टी चाल चलते हुए ग्यारहवें भाव की तरफ जाएंगे तो ऐसे में थोड़ा राहत तो मिलेगा, लेकिन खर्चों पर कंट्रोल करना बहुत आवश्यक होगा, क्योंकि इस समय अगर आप नहीं संभलते हैं तो फिर दिक्कत होगी। हाँ, 142 दिनों तक का जो वक्त है, आपको कर्ज वगैरह अगर आपको बहुत ज़रूरी है, आप लेना चाहते हैं तो बहुत सोच समझ कर लें। और अगर किसी के किसी भी व्यक्ति पर वक्री शनि अगर खराब प्रभाव दे, नकारात्मक प्रभाव दे, तो मेहनत का फल भी नहीं मिलता है, लेकिन आपके लिए प्लस माइनस दोनों ही चलेगा। तो चलिए जानते हैं विस्तार से कि क्या कुछ होगा आपके जीवन में बड़ा बदलाव। कुंभ वालों, आपके बारहवें घर में जब वो उल्टी चाल चलेंगे तो खर्चों में बेतहाशा वृद्धि होगी, खासकर धन का नुकसान होगा। किसी पर भी भरोसा इस समय धन के मामलों में ना करें, अगर आप व्यवसायी हैं तो खासकर।
धन के लेन देन में बहुत सावधानी रखें, किसी को भी उधार देने लेने से बचें, नहीं तो इस समय दिया गया पैसा आपको वापस मिले इसमें बहुत ज़्यादा गुंजाइश नज़र नहीं आती। तो कहीं भी पैसे इन्वेस्ट इस समय मत कीजिए, बहुत ज़रूरी है तो बहुत सोच विचार कर अच्छे से चीज़ों को परख कर फिर करें, नहीं तो आप इतने दिनों तक शांत रहें तो बढ़िया है। वैसे भी कोरोना वायरस का वक्त चल रहा है, अब यहाँ पर क्या होगा, लोग आपसे बेवजह उलझेंगे, आपसे झगड़े करेंगे, आपके जो पड़ोसी हैं आपसे उनका जो संबंध है वो गड़बड़ हो सकता है। तो आप रिश्तों को संभालिए। जो लोग आपसे उलझ रहे हैं, जो झगड़े लड़ाई कर रहे हैं, जो आपसे बेवजह दुश्मनी करने पर उतारू हैं, ज़्यादा तूल ना दे बातों को। और चूंकि घर में आपके कोई बड़े बुजुर्ग हैं तो उनके स्वास्थ्य पर भी इस समय निगेटिव प्रभाव है, तो आपको भी इस मामलों में नुकसान हो सकता है, तो संभल के रहना है, क्योंकि शनिदेव का अशुभ प्रभाव अगर पड़ जाए तो यहाँ पर क्या होता है ना, उल्टी चाल थोड़ा बुरा असर डाल रहा है, तो आपको संभल के भी रहना होगा। क्या करेंगे कि सब कुछ अच्छा हो जाए ये भी हम जानेंगे। लेकिन एक और बात, अब आपकी साढ़े साती प्रथम चरण में चल रही है और उल्टी चाल से क्या होगा, जीवन में संघर्ष बढ़ेगा। आपको लगेगा जो आपके अपने हैं, जो करीबी हैं, वो आपसे दूर जा रहे हैं। कुछ ऐसे भी रिश्ते करीब आएंगे जो जिसके बारे में आपने सोचा ही नहीं था। अब ऐसे में एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर जैसी चीज़ें ना हो जाए, इसका ध्यान रखिएगा। और जीवन साथी से रिश्तों को बेहतर करें, ईमानदारी से रिश्तों को निभाएं। जीवन साथी के साथ किसी बात को लेकर दूरियां ना हो जाए, इसका भी ध्यान रखिएगा। रिश्तों को संभाल के रखें, क्योंकि साढ़े साती में सबसे ज़्यादा प्रभाव माता-पिता के स्वास्थ्य पर पड़ता है, वैवाहिक जीवन में रिश्तों पर पड़ता है, अपनों के साथ संबंध बिगड़ते हैं और स्वास्थ्य पर निगेटिव प्रभाव होता है। इसीलिए आपको तमाम चीज़ों का ध्यान रखना है। अगर आपको लगे कि कष्ट बढ़ रहा है तो तीन शनिवार लगातार एक छोटा सा प्रयोग कीजिएगा। स्टील की कटोरी में सरसों का तेल शुक्रवार की रात अपने सिरहाने रखकर सो जाइए। शनिवार के दिन उसमें अपना फेस देखें, यानी छाया देखें, और फिर उसको दान कर दें। कोई ना मिले तो पीपल के नीचे रख दें, किसी मंदिर के सीढ़ी पे रख दें। अब ये आपको तीन शनिवार लगातार करना है ये प्रयोग, इससे कष्ट कम होंगे।
नए कार्य करने के पहले आप बड़े बुजुर्गों का सलाह लेकर ही कीजिएगा और अगर आप व्यवसायी हैं तो बड़ा इन्वेस्टमेंट बहुत सोच समझ कर करें। अगर आप एक जॉब को छोड़कर दूसरा जॉब करना चाहते हैं तो अभी कुछ मत कीजिए, अभी शांत रहिए, समय को थोड़ा बदलने दीजिए, नहीं तो फिर मुश्किल में आप पड़ जाएंगे। कुंभ वालों, आपके लिए चूंकि यहाँ पर देखिए जीवन साथी के स्वास्थ्य पर भी निगेटिव प्रभाव दिख रहा है शनिदेव के वक्री होने से, तो अपने जीवन साथी के स्वास्थ्य का ख्याल रखिएगा। इसमें खर्चे भी बढ़ेंगे, खासकर आपके पैरों में दर्द या फिर नींद ना आने की समस्या, ये सभी चीज़ें हो सकती है। तो शत्रु विरोधी भी एक्टिव हैं, बेवजह आपको परेशान करेंगे। हालांकि लंबी दूरी की यात्रा करवाते शनिदेव नजर आ रहे हैं। विदेश से लाभ होगा, विदेश जाकर पढ़ाई करना चाहते हैं, विदेश में व्यापार करना चाहते हैं तो लाभ होगा। और अगर विदेश से कोई कारोबार है तो जरूर लाभ होगा। जो व्यापारी हैं उनके लिए ये वक्त व्यापार में लाभ होगा, लेकिन आप पैसे इन्वेस्ट बहुत सोच समझ कर कीजिएगा। अब धन के मामलों में ज़रूरत से ज़्यादा खर्च मत करें। हालांकि विदेशी स्रोत से धन आएगा। अगर आप विदेशी कंपनी में नौकरी करते हैं, विदेशी वस्तु का व्यापारी हैं तो आपके लिए बढ़िया वक्त है। जो शत्रु विरोधी हैं उनको ज़रूरत से ज़्यादा तूल ना दें किसी बात को लेकर। और यहाँ पर माता की तरफ से समस्याएं जीवन में आ सकती है, तो अपने रिश्तों को बचाएं, खुद को बचाएं। हालांकि शनि की दृष्टि आपके लिए थोड़ा सा प्रतिकूल दे रहा है, तो ख्याल रखें, सावधान रहें। क्या करें कि सब कुछ अच्छा हो जाए। ओम संग शनैश्चराय नमः या फिर ओम प्रांग प्रींग प्रोंग सह शनैश्चराय नमः, इस मंत्र का रोज शाम में 108 बार जप करें। दोनों में से कोई भी मंत्र जप कर सकते हैं, आपको राहत मिलेगी, परेशानियां कम होगी। फिलहाल विदा लेंगे। हर हर महादेव, धन्यवाद।